नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। सभी का स्वागत है एनडीसी निःशुल्क क्लासेस में। अभिनंदन है आप सभी का। और कल हमारी निराला की क्लास हुई थी और आज अपनी सुमित्रा नंदन पंत के बारे में है। शानदार क्लासेस का दौर जारी है और टेस्ट सीरीज जो है, बस मैंने कहा ना, जैसे ही आपका ये छायावाद आधुनिक काल कंप्लीट होगा, शेड्यूल तो आपको इसी वीक में मिल जाएगा, जस्ट आखा तीज के जस्ट बाद में मिल जाएगा। और पहला टेस्ट कब होगा, वो होगा जैसे ही आधुनिक काल कंप्लीट, इधर काव्य शास्त्र की क्लासेस स्टार्ट करवाऊंगा और उधर आपके टेस्ट जो हैं स्टार्ट हो जाएंगे। इसके अलावा जो व्याकरण अपने स्टार्ट प्रश्नोत्तरी स्टार्ट कर रहे हैं, व्याकरण जीजीडी पे स्टार्ट आप में से बहुत से स्टूडेंट देख ही रहे हैं, है ना, तो प्रश्नोत्तरी अपने वापस यहीं स्टार्ट करेंगे। तो कहीं ना कहीं आपकी प्रैक्टिस जो है वो जारी रहे और हर टॉपिक क्लियर हो जाए। अब रही बात पिछले सेकंड ग्रेड के, जो आज टेलीग्राम पे थोड़ा सा एक मैसेज का देखा था आपने, देखिए एक बात बता देता हूँ कि जब यहाँ इस मंच पे खड़े हो ना, ये सबसे विकट स्थिति होती है कि आपको निष्पक्ष बोलना पड़ता है। और निष्पक्ष यही है कि भय आपके मन में है ना, वैसे हमारे मन में भी रहता है। एक बात ज़रूर याद रखना, मैं आप सबसे एक बात कहना चाहूँगा कि कभी भी किसी भी यूट्यूब टीचर, बहुत से जाने माने यूट्यूब टीचर हैं और बहुत से अच्छा प्रयास कर रहे हैं, कभी भी किसी टीचर के बारे में ये मत कहें कि दुकानें खोल रखी है। मतलब आप जब को आप आपको जब पढ़ना होता है तब आप सर ये टॉपिक करवा दो, वो टॉपिक करवा दो, और फिर जब आप मान लो कोई आपके जहां आपके हित की बात नहीं होती है, दूसरे के हित की बात होती है या निष, निष्पक्ष हित की बात होती है, तब वहां आप कहते हो सर आपने दुकानें खोल रखी है। ये सेंटेंस बद्दा सेंटेंस। आप अब मैं केवल इसके बारे में नहीं कह रहा, मैंने कल सोशल मीडिया फेसबुक पर भी एक ग्रुप में देखा और मेरे गुरु हैं, मतलब यूँ मान लीजिए मैं भी कहीं ना कहीं उनका, मैंने भी उनका सानिध्य प्राप्त किया, मैंने उनके सानिध्य में पढ़ाया भी है, यूँ मान लीजिए। तो उनकी फ़ोटो लगा रखी थी और बोला था कि इन दुकानों के बारे में क्या ख्याल है कट ऑफ को लेकर। तो आप सोचिए कि कट ऑफ क्या होती है, एक अनुमान ही तो होता है कट ऑफ। मैं बता, मैंने अनुमान बताया, कोई दूसरा बताएगा, दूसरा अपना अनुमान बताएगा, अनुमान बताते हैं। लेकिन एक वर्ग ऐसा है जो बस सिर्फ दुकानें दुकानें, ये दुकानें नहीं है साहब, लोगों ने अपनी पर्सनल निजी लाइफ है ना वो समर्पित की है इस चीज़ों के लिए। आप इस चीज़ को समझें। हम अपने परिवार की जो बहुत से ऐसे काम होते हैं जो ज़रूरी होते हैं वो भी आ, मतलब एकदम छोड़ देते हैं, दूसरे को दे देते हैं कि भाई नहीं, हमें क्लास लेनी बहुत ज़रूरी है और क्लास के लिए हमें दो घंटे पहले पढ़ना बहुत ज़रूरी है। तो आपको अगर समर्पण दिखाई नहीं देता तो कोई दिक्कत नहीं, आप ज़रूरी नहीं कि आपको सब चीज़ें पसंद आए। आपको अगर कोई चीज़ नहीं पसंद है तो it's okay, वहाँ से आप जो है एकदम किनारा कर सकते हैं, आप मत देखें क्लासेस, it's okay, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आप आते हैं, देखना भी है क्लासेस को, और फिर जब तक ज़रूरत है तब तक ठीक है, अदरवाइज उसके बाद में तू कौन हम पहचानते ही नहीं है। और इस तरह से चलो मत पहचानो, इट्स ओके, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन आप कभी भी किसी भी यूट्यूब, मैं मेरे एक का नहीं कह रहा, किसी भी यूट्यूब यूट्यूब टीचर के बारे में दुकानें शब्द जो है ना ये प्रयुक्त ना करें, क्योंकि आप जिस दिन भगवान ईश्वर करे कि आप भी सफल हों और अच्छे पदों पर पहुँचें, है ना, अच्छे पदों पर पहुँचने के बाद भी जो है ना अपने आप को समर्पित करना निःशुल्क सेवा में ये आ, होता है। और किसी को लगता है इन टेस्ट सीरीजों से अगर हमारा घर चलता हो तो ये भी दिमाग से निकाल देवें। कई बार कहते हैं कि ये आपने निःशुल्क का आड़ में टेस्ट सीरीज वगैरह दे रहे हो। देखिए स्टेशनरी चार्ज जो होता है वो आपको पता है कि हमें भी दो दो तीन तीन बंदे टाइपिंग करवाने के लिए करने पड़ते हैं, तो इतना इतनी सैलरी नहीं होती है, आप भी लग जाओगे, इतनी सैलरी नहीं होती है कि उसमें से सब कुछ करें। हम अपने शरीर, शारीरिक और मानसिक मेहनत है ना वो आप लोगों के लिए समर्पित कर सकते हैं, ठीक है। आपसे इतना ही कहना है कि आपको टीचर अच्छा ना लगे इट्स ओके, कोई दिक्कत नहीं है, मत पढ़ो आप। लेकिन आप किसी के बारे में कहीं पर भी कमेंट, मेरे अगर चैनल का कोई मेरे परिवार एनडीसी परिवार का हिस्सा है, है ना, तो उससे तो मैं ये विशेष रूप से कहूँगा कभी भी किसी भी चैनल पर जाकर कभी भी किसी की बुराई मत करना, किसी भी चैनल पर जाकर कभी बुराई मत करना। सब अपनी ओर से अच्छा प्रयास कर रहे हैं, त्रुटियां सबसे होती है, मुझसे भी होती है, सबसे होती है, सुधारते भी सब हैं, सब अच्छा ही देने का प्रयास करते हैं। आज के समय में कोई कम देने का प्रयास नहीं करता। अब रही बात पेपर रद्द होने की, तो देखो कौन कौन सा ऐसा टीचर है, कोई भी टीचर जो रात दिन मेहनत करके आपके साथ चार चार घंटे पाँच पाँच घंटे क्लासेस देकर आपको तैयारी के दौरान आपके साथ जुड़ा हुआ रहा, सर आप ये टॉपिक करवा दो, सर आप ये टॉपिक करवा दो, हमने टॉपिक करवाए, कोई सा भी टीचर जो है कभी भी नहीं चाहेगा कि भर्ती, कोई सी भी भर्ती हो, एक्स वाई जेड चाहे पीछे रीट वगैरह हो रद्द हो, कभी भी नहीं चाहेगा टीचर। लेकिन जब इस प्रकार से जो है मतलब आप देख रहे हैं अभी न्यूज़ में चल रहा है, अखबारों में, सब जगह सोशल मीडिया पर नकल का जो है परत पर परत खुलती जा रही है, तब मन में एक भय पैदा होता है, वो एक अभ्यर्थी के मन में थोड़ा ज्यादा होता है, उसे लगता है अल्ले मारे गए, है ना। तो मन में एक भय पैदा होता है, क्योंकि क्या हमारे, देखो आपको भी हम छोटे भाई बहनों की तरह रखते हैं, है ना, हमारे परिवार में भी छोटे भाई बहन वगैरह हैं, उन्होंने वो भी तैयारी कर रहे हैं कंपटीशन की, कुछ दौड़ में हैं, कुछ दौड़ से बाहर हैं। पिछली बार 140-40 नंबर बनाने के बाद भी वो बेचारे जो है रह गए थे। कोई कई बार ओ एम आर सीट में बोला 140 वाला कैसे रह गया, कई बार ओ एम आर सीट में जो है रोल नंबर ही ढंग से नहीं भर के आए, सीरीज गलत भर दी, यहाँ आके सही मिला रहा है और गलत भर के आ गए, बहुत कुछ भी रीजन हो सकता है। और कई 130-30 पर सिलेक्शन मान रहे थे, उनका नहीं होता है। तो ये परिस्थितियां क्या करवट लेगी आपको और मेरे को नहीं पता है, मुझे नहीं पता है। लेकिन हमारे परिवार में भी जैसे मित्र है, कुछ ऑफलाइन बैच के अभ्यर्थी हैं, वो दौड़ में हैं, लेकिन फिर भी एक मन में डर क्या रहता है कि इस तरह से नकल पे नकल की परत पर परत खुलती खुल रही है, न जाने किस हद तक हुई होगी। तो कहीं ना कहीं ये डर मन में होता है ना, तो सोचते हैं मेरिट क्या जाएगी। फिर आप लोगों के मैसेज आता है सर कट ऑफ का अनुमान बता दो, क्या बताएँ अनुमान, आप खुद सोच के देखिए क्या अनुमान बताएँ। फिर अगर कोई टीचर, कोई भी एक्स वाई जेड, कोई भी टीचर, आज मेरी बात अगर गलत हो तो आप कुछ भी आप जो मुंह में आए वो बोल सकते हैं। दे, देख ही रहे हैं कि आजकल मतलब बढ़ने तो शिक्षक जा रहे हैं लेकिन मुंह में आए जो बोले जा रहे हैं, तो ये भी है, आप बोल सकते हैं, it's okay, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। हमें अब तो हमें यूं मान लीजिए कि आदत पड़ चुकी है, ठीक है। अब मान लो कोई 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 भी टीचर जो है, चाहे मैं हूं, चाहे एक्स वाई जेड, तीन सौ पचास, कोई तीन सौ साठ, कोई तीन सौ पैंसठ, इस तरह से कोई भी कट ऑफ बताएगा, ठीक है। अब क्या पता कितनी कट ऑफ रहे, उसने तो अपना अनुमान बताया एक निर्दोष और जो पढ़ने वाले अभ्यर्थी हैं उनके आधार पर उसने तो अपना अनुमान बता दिया कि साहब तीन सौ पचास पचपन सेफ है। लेकिन जो आ, मतलब गलत तरीकों से भी जो पेपर में आए हैं वो न जाने उनकी संख्या क्या होगी, वो कितना जाएगी, तो कहीं ना कहीं डर मन में हमारे भी रहता है। इसलिए हम सोचते हैं कि ईश्वर करे जो भी निर्णय हो वो अच्छा निर्णय हो, हम आपके विरोधी नहीं है, इस बात को दिमाग में रखें, हम आपके समर्थन में हैं और हमेशा खड़े रहते हैं समर्थन में, और यही एक शिक्षक की निशानी है। और सबसे बड़ी बात है आपके दर्द को भी हम समझते हैं, क्योंकि हम भी है ना, जब भर्तियां रद्द होती थी ना, हम भी खून के आंसू रोए हैं। आप ये सोचते हो ना कि हम बस ऐसे मजे ले रहे हैं, ये आप सोचिए जो जो सफ़र आप आज तय कर रहे हो वही सफ़र हमने तय किया है, उसी सफ़र को पार करके यहाँ तक पहुँचे हैं। तो आप ये कैसे सोच सकते हो कि आपके दर्द का अंदाज़ा हमें नहीं है? आपके दर्द का अंदाज़ा हमें भी होता है, आप ये मान के चले, क्योंकि जिस सफ़र पे आप जिस सफ़र पे आप चल रहे हो ना, जिस रास्ते से आप चल रहे हो ना, उसी सफ़र से, उसी रास्ते से होकर हम यहाँ तक पहुँचे हैं। तो आपकी तकलीफ़ों को भी समझते हैं, आपकी पीड़ाओं को भी समझते हैं, और तैयारी जो एक के बाद एक तैयारी करते हो तो वो भी समझते हैं कि पैसे वगैरह हैं, घर जो हैं वो मारो कहते हैं ना कि इतने कैपेबल नहीं है कि बार बार अपना तैयारी कर। मैं हम पिछले वीडियो मैंने कहा था कि किस प्रकार से जो बहनें हैं, लेडीज़ हैं, वो तैयारी करती है, वास्तव में सोचने वाला विषय है। दो दो महीने मांग मांग के तैयारी करते हैं, फिर इस प्रकार की हरकतें होती है तो बहुत तकलीफ होती है। तो आप ये कतई ना समझे कि हम आपके विरोधी हैं, आप इस बात को विशेष ध्यान रखें। आप कम से कम, बस मैं इतना ही कहूँगा आज लास्ट में कि आप अगर मान लो पक्ष में नहीं बोल सकते, आपको अगर हमारी कोई बात पसंद नहीं आती है तो it's okay, आप आराम से कभी भी जो है अपना चैनल लीव कर दें, it's okay, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन कम से कम ये ना सोचे कि हम आपके विरोधी हैं, हम आपके सबसे कट्टर समर्थक हैं, यूँ मान लीजिए, क्यों हम चाहते हैं। और मैं तो हमेशा कहूँगा कि हर मेहनत करने वाले अभ्यर्थी, मैं हमेशा, आप सोच लीजिए, मैं हमेशा त्रिकाल संध्या को क्लास लेता हूँ शाम के वक्त, और मैं हमेशा क्लास में क्या बोलता हूँ कि हर मेहनत करने वाला अभ्यर्थी सफल हो। न जाने किसी दिन तो माँ सरस्वती मेरे जीवा पे बैठेगी और उस मेहनत करने वाले अभ्यर्थी का सिलेक्शन होगा ही होगा। बस मेरी हमेशा यही प्रार्थना रहती है। और जो अच्छे ढंग से लगातार तैयारी करें उनका सिलेक्शन होना ही चाहिए। अब अगर आपके अच्छे नंबर बन रहे हैं तो फिर मेरी ये भी तो दुआ है ना कि आपका सिलेक्शन हो।
ये भी तो सोच के देखिए। कई बार हम मैसेज करते हैं ना, आप भाव नहीं समझते। देखो, एक तो मैं कहता हूँ कि आपके पिताजी का क्या नाम है और एक मैं कहता हूँ कि तेरे बाप का क्या नाम है, तो बात दोनों में सेम पूछी गई है, पिताजी का क्या नाम है और बाप का क्या नाम है, लेकिन एक में गुस्सा आता है और एक में जो है वो आराम से बताता है कि भाई हमारे पिताजी का नाम ये है, और जैसे पूछा कि बाप का क्या नाम है तो कहेगा, ऐसा कैसे बोल रहा है, तो ये बात सेम पूछी, पूछने पूछने का अंतर होता है। कई बार इसी तरह से कई बार किसी मैसेज को समझने का तरीका होता है, तो कई बार आप मैसेज को समझते नहीं हो और नहीं समझने के कारण क्या होता है कि सब गुड़ गोबर हो जाता है। समझें कि किस निष्पक्ष बात करें। मेरे पास ऐसे मैसेज भी आ रहे हैं जिनके तीन सौ साठ साठ नंबर बन रहे हैं, बोले सर आपकी बात से हम सहमत हैं, तो वो भी तो बेचारे हैं, वो भी तो कलेजा मतलब वो कहते हैं ना कि मजबूत करके कमेंट कर रहे हैं। आज तो बहुत बोला नहीं सर आप एकदम सही बात बोल रहे हो कि सर डर हमें भी लग रहा है। तो ये बात आप समझें इस बात को। मैं नहीं, हर यूट्यूब टीचर जो मतलब अपना जीव, निजी जीवन, मैं निजी जीवन को कहूँगा, निजी जीवन समर्पित करके आप लोगों को पढ़ा रहा है, वो सब आप अभ्यर्थियों के साथ है और हमेशा साथ रहेगा। मैं, मैं किसी को मान लो पर्सनली मैं बात करूँ ना करूँ, लेकिन मैं जानता हूँ कि सबका व्यक्तित्व एक ही है कि अभ्यर्थियों का ज़्यादा से ज़्यादा लाभ प्राप्त हो। फिर भी आपको ऐसा लगता है कि ये हमारी दुकानें हैं, तो मैं यही कहूँगा कि ठीक है भाई, आप जैसा समझें, लेकिन इतना जानता हूँ कि बहुतों का भला हो रहा है और उनकी दुआओं से चल रहा है। और आपको अगर अब वो बात है कि मतलब आज बहुत पीड़ा हुई है, मैं रियल बता रहा हूँ, बहुत पीड़ा हुई जब ये दुकानें जैसे शब्द यूज़ किया जाता है, गलत बात है ये। हम देखो, हम तो छोड़िए, हम क्लास की ओर चलते हैं, बाकी गलत बात है। आप सम, आप जहाँ तक मैं समझता हूँ कि आप समझेंगे भी इस पीड़ा को कि इस तरह से जो आप अपने पे लेके सोचिए कि अगर ये मेरे साथ होता तो कितनी पीड़ा होती। तो इस पीड़ा को समझे ज़रूर, आपको अंदाज़ा होगा कि आज 34 नंबर क्लास तक हम पहुँचे हैं, तो चौंतीस क्लासें, तैंतीस क्लासें किस प्रकार मैंने रिकॉर्ड की होगी, कितनी मेहनत की होगी, कितने बढ़िया कंटेंट आपको देने का प्रयास किया होगा, आप क्लास में बोर ना हो इसके लिए बीच-बीच में पंक्तियाँ सुनाई होगी, कितनी मेहनत करते हैं तब जाकर आपकी, आप, आपके दिल से दुआएं निकाल पाते हैं, है ना। और पढ़ने वाला जब मेरे परिवार का हिस्सा, जब परिवार के ही बगावत पे उतर आए तो दूसरों को मौका मिल जाता है। इस बात को भी ध्यान रखना। इस परिवार का हिस्सा होकर बगावत करते हो, बात को समझते नहीं हो, मुझे हैरानी होती है। चलिए, हाँ कहता ना पत्थर डालो, तो आप चलते हैं। आप में से कई बोर हो गए होंगे, लेकिन पीड़ा है और पीड़ा बोलती है। कैसे बोलती है कि कहते हैं ना कि काव्य कैसे बनता है। चलिए इसी पीड़ा से, पंक्ति से स्टार्ट करता हूं क्लास की, कि किसी ने पूछा कि कविताएं कैसे बनती है। देखो छायावाद भी चल रहा है, छायावाद में हम पढ़ते हैं कि इनकी जो अनुभूति और विरह है वही इनके काव्य का सबसे मुख्य विषय रहा है। कहते हैं इनके काव्य में जो वेदना है, जो पीड़ा है, उस पीड़ा में ये आनंद लेते हैं। क्या लेते हैं? आनंद लेते हैं। लेकिन ये जो अभी मुझे जो पीड़ा हुई, ये दुकानें शब्द, ये वो पीड़ा नहीं है। लेकिन फिर भी किसी ने छायावादियों से पूछ लिया कि कविता कैसे बनती है, तब उन्होंने उत्तर दिया कि जब आंसू बन जाते हैं शब्दों के परिंदे तो उनकी उड़ान की कोई सीमा नहीं होती। जब आंसू बन जाते हैं शब्दों के परिंदे तो उनकी उड़ान की कोई सीमा नहीं होती, और जहां उतरते हैं ये परिंदे कविता अपने आप बन जाती। यानी ये जो आंसू जो होते हैं शब्दों के परिंदे होते हैं, और जहां ये उतरते हैं परिंदे कागज में जब पेन के द्वारा उतरते हैं परिंदे, कविता अपने आप बन जाती है। पीड़ाओं को ही व्यक्त करना ही, अभि, पीड़ाओं की अभिव्यक्ति ही तो क्या है, कविता है, है ना। तो बोला, तो एक पंक्ति और ही आपको स्टार्ट कर देता हूं। तो किसी ने बोला कि <clears throat> कि आप कुछ कहना चाहते हैं क्या, और आप कुछ कहना चाहते हैं, तो कहा कि कहना तो हम बहुत कुछ चाहते हैं मगर कह नहीं पाते। कहना तो बहुत कुछ चाहते हैं मगर कह नहीं पाते हैं, कुछ शब्दों से कुछ चुप्पी से तुमको समझाना चाहते हैं, पर तुम ये समझ न पाओगे बस हंसकर टाल जाओगे, पर तुम ये समझ न पाओगे बस हंसकर टाल जाओगे, तब हो चुकी होगी देर बहुत, हाँ तब हम फिर लौट न पाएंगे, हाँ सच कहते हैं एक मीठी मधुर याद बनकर तुम्हारे वजूद में बस जाएंगे, पर हम फिर लौट न पाएंगे, हम फिर लौट न पाएंगे। तो वही बात है, कहना तो हम बहुत कुछ चाहते हैं मगर कह नहीं पाते हैं। तो ये चलता रहता है जीवन में, उतार चढ़ाव चलता रहता है। और मैंने तो वहाँ पर भी माफ़ी मांगी है जहाँ मेरी गलती नहीं हुआ करती है। और आज भी मेरा यही सिस्टम है, क्योंकि यह है कि मेरी वजह से किसी का, किसी के चेहरे पे हंसी ज़रूर आए, मेरी वजह से किसी के चेहरे पर जो है तकलीफ़ या दर्द या पीड़ा नहीं आए। पिछली बार टेस्ट सीरीज में थोड़ी असुविधा हुई, तब भी मैंने व्यक्तिगत फ़ोन कर करके माफ़ी मांगी। मैंने कहा ये मेरी वजह से नहीं, मेरे आ, किसी सिस्टम की वजह से हो गई, फिर भी मैं क्षमा चाहता हूँ। तो यही है कि इंसान कमाने के लिए निकले हैं यूट्यूब पर कुछ लोग, पैसे कमाने के लिए नहीं निकले हैं, इस बात को विशेष ध्यान रखना। ऐसे ही सिर्फ इंसान कमा रहे हैं, पैसा तो हर कोई कमा लेता है, इंसान कमाना बड़ी बात होती है। सुमित्रा नंदन पंत के बारे में आइए बात करते हैं। सुमित्रा नंदन पंत, जिन्हें छायावाद का विष्णु कहा जाता है। क्या कहा जाता है? छायावाद का विष्णु कहा जाता है। छायावादी, सबसे पहले मैं जैसा कि बोलता हूं रचनाओं को याद रखें, और पिछली क्लास में मैंने आपको यही रचनाएं जो है वो बोल के बताई। उच्छ्वास, ग्रंथि, वीणा, पल्लव, गुंजन। और ये तरीका एक बहुत बढ़िया तरीका बताता हूं। ये क्या लिखा हुआ दोस्तों? उच्छ्वास। क्या लिखा हुआ? उच्छ्वास। तो उच्छ्वास में वास, इस वास को आप क्या पढ़ो? वीस, उच्छ्वीस पढ़ो। इस रचना को क्या पढ़ो? उच्छ्वीस पढ़ो। उच्छ्वीस जब आप पढ़ोगे तो आप देखोगे कि 1920, उच्छ्वीस 1920, जिन्हें याद है उनकी अच्छे, उनकी बात लिए अच्छी बात है, जो फ्रेशर है उनके लिए बताता हूं। अब आप देखो उच्छ्वास को अलग कर लिया, ग्रंथि वीणा, पहले तो ये ध्यान रखना दो अक्षर वाली रचनाएं पहले, सर दो का न भी तो है, आधे को छोड़ दो, ग्रंथि और वीणा ये दो रचनाएं। फिर उसके बाद पल्लव गुंजन, तीन तीन अक्षर वाली, आधे को छोड़ दो। तो ये तो बात क्लियर हो गई कि पल्लव और गुंजन दोनों बाद में ही आएगी, है ना। और पल्लव गुंजन में आप याद रखो पीजी, जीपी नहीं होता है, पीजी होता है, पोस्ट ग्रेजुएशन होता है कि नहीं होता है? पोस्ट ग्रेजुएशन यहाँ क्या होगा? पल्लव गुंजन। तब आपको यह भी याद रहेगा कि हाँ पहले पल्लव आती है, बाद में क्या आती है? गुंजन आती है। हो गई, ठीक है। अब ग्रंथि और वीणा, तो याद रखें ग्रंथि और गुंजन, इन ग वाली दोनों रचनाएं लास्ट में है, बीच में वीपी, बीच में क्या है? वीपी। तो जी जी वीपी, जी जी बीच में वीपी। अब क्या उच्छ्वास ग्रंथि वीणा पल्लव गुंजन, उच्छ्वास ग्रंथि, उच्छ्वास के बाद ग्रंथि दिमाग में आएगी, लास्ट में गुंजन दिमाग में आएगी, बीच में वीपी यानी वीणा पल्लव दिमाग में आएगा। तो अब बात आती है, किसकी बात आती है अब? अब बात आती है प्रगतिवादी रचनाओं। तो ये तो इनकी थी छायावादी रचनाएं, अब है प्रगतिवादी। अब मान लो पूछ ले कि प्रथम छायावादी रचना कौन सी है, तो प्रथम प्रथम छायावादी रचना कौन सी है? उच्छ्वास जो है प्रथम छायावादी रचना है। प्रगतिवादी रचनाओं की जब बात करते हैं तो आप देखिए प्रगतिवादी रचनाओं में युगांत, इसमें किस युग का अंत हो रहा है? इसमें छायावाद युग का अंत है। क्या हो रहा है? छायावाद युग का अंत है और प्रगतिवादी तत्व है, यानी प्रगतिवाद जो है, प्रगतिवादी तत्व जो है इसमें आपको देखने को मिले, यानी ये प्रगतिवाद से प्रभावित रचना मानी जाती है। तो इसको प्रथम प्रगतिवादी रचना भी कहा जा सकता है। क्या कहा जा सकता है? इसको प्रथम प्रगतिवादी रचना भी कहा जा सकता है। फिर है युगवाणी। अब ये जो युगवाणी रचना है, अब किसी के दिमाग में आएगी ये तो प्रगतिवादी रचना है क्योंकि प्रगतिवाद की वाणी इसमें नहीं, ये है तो प्रगतिवादी क्योंकि तीनों ही प्रगतिवादी है, लेकिन यहां प्रगतिवादी में आप यूं मान के चलिए मार्क्स और इस पर गांधी का प्रभाव दिखाई देता है, बिल्कुल दिखाई देगा। युगवाणी क्यों प्रगतिवाद है, प्रगतिवाद है तो कार्ल मार्क्स तो है ही, तो मार्क्स और गांधी से प्रभावित रचना कौन सी है? ये मार्क्स और गांधी से प्रभावित है, गांधी के जीवन से संबंधित रचना नहीं है। गांधी के जीवन से संबंधित रचना जो है उसका नाम है लोकायतन, जो उन्होंने सबसे लास्ट में लिखी है, इनकी अंतिम रचना लोकायतन ही मानी जाती है। दो खंडों में है, सात अध्यायों के अंदर रचना है, ठीक है, वो हम आगे देखेंगे। तो उसके बाद है युगांत, युगवाणी और फिर है ग्राम्या। तो ये तीन रचनाएं हैं, छत्तीस, उनचालीस और चालीस। अब है अरविंद दर्शन से प्रभावित रस, जो इनके स्वर्ण काव्य हैं वो है चार, स्वर्ण किरण, स्वर्ण धुली, युगांतर, युगांतर और युगपथ। स्वर्ण किरण, स्वर्ण धुली, युगांतर और युगपथ, ठीक है, ये चार जो रचनाएं हैं इनकी है। अब आप नोटिस करेंगे कि इनका सन नहीं लिखा हुआ, तो सबका सन हालांकि नहीं होता, लेकिन फिर भी आपको मैं बता देता हूं। देखो जो स्वर्ण किरण है ये है 47, जब देश आजाद हुआ तो एकदम स्वर्ण, मतलब जो किरणें अब तक काली थी गुलामी की जंजीरों में, अब वो एकदम सोने के समान चमक रही थी। स्वर्ण धुली ये भी सैंतालीस की, और मिट्टी में भी सोना चमकने लगा था क्योंकि ये आजादी का सोना था। युगांतर जो है 48 की रचना मानी जाती है, कब की मानी जाती है? 48 की। और जो युगपथ, ये युगपथ है अपने स्वर्ण किरण सैंतालीस की हो गई, हाँ ये भी ये 49 की है, सैंतालीस, सैंतालीस, अड़तालीस और उनचास। तो ये उन्नीस सौ सैंतालीस, उन्नीस सौ सैंतालीस, उन्नीस सौ अड़तालीस और उन्नीस सौ उनचास, तो ये रचनाएं सारी हो गई।
अरविंद दर्शन से प्रभावित रचनाएं, इनमें इस, ऐसा कुछ भी नहीं है। अब बात करते हैं आगे, पंत के नव मानवतावादी काव्य। तो नव मानवतावादी काव्य में आप देखोगे जो सबसे पहला नव मानवतावादी काव्य है वो उत्तरा आता है। उत्तरा जो नाम से काव्य है इनका, कहते हैं वो सबसे पहला नव मानवतावादी काव्य है और ये इनकी अंतिम रचना मानी जाती है, लोकायतन। क्या मानी जाती है? अंतिम रचना मानी जाती है। इसके बारे में विशेष ध्यान रखें। ये है कब की? लोकायतन है उन्नीस सौ चौंसठ। लोकायतन उन्नीस सौ चौंसठ या ना, लोकायतन हाँ चौंसठ की है, बिल्कुल ठीक है। फिर है चिदम्बरा। चिदम्बरा जो है वो 68 की रचना है और 68 में इनको क्या मिला था इस रचना पर? ज्ञानपीठ मिला था। इसमें है क्या चिदम्बरा में? तो चिदम्बरा में इनकी श्रेष्ठ कविताओं का संकलन है। क्या है इनकी? श्रेष्ठ कविताओं का संकलन देखने को मिलता है। फिर बात करते हैं पतझर, रजत शिखर, समाधिता, कला और बूढ़ा चांद। क्या रचना है? कला और बूढ़ा चांद। ठीक है, कला और बूढ़ा चांद। हाँ, ये रचना 59 कब की है? कला और बूढ़ा चांद जो है 59 की है और इस 59 में लिखी थी और 1961 में इस पर क्या मिल गया था? साहित्य अकादमी पुरस्कार मिल गया था और उन्नीस सौ अड़सठ में ज्ञानपीठ पुरस्कार मिल गया था। श्रेष्ठ कविताओं का संकलन है। ठीक है, सुमित्रा नंदन पंत कहते हैं, एक मैं कोटेशन मुझे याद आ गया, भूल जाऊंगा बाद में, कि सुमित्रा नंदन पंत कहते हैं कि प्रगतिवाद प्रयोगवाद, प्रगतिवाद प्रयोगवाद, ये दोनों क्या है? ये दोनों तो छायावाद की, छायावाद की ही उपशाखाएं हैं। ये कथन किसका है? सुमित्रा नंदन पंत का है कि प्रगतिवाद प्रयोगवाद तो छायावाद की उपशाखाएं हैं। ये कथन किसका है? सुमित्रा नंदन पंत का कथन है। उसके बाद आप देखिए पल्लव की लगभग 40 प्रश्नों की भूमिका दी गई है, जिसमें अलंकार, छंद, भाषा सबसे इन सब पर विचार किया है। अलंकार कैसे होना चाहिए, छंदों का प्रयोग किस प्रकार होना चाहिए, शब्द शैली, भाषा शैली कैसी होनी चाहिए, सब पर विचार व्यक्त किया है, है ना। इसीलिए इस पल्लव की भूमिका को छायावाद का मैनिफेस्टो कहा जाता है। क्या कहा जाता है? घोषणा पत्र या मैनिफेस्टो के नाम से पुकारा जाता है। पंत की सबसे पहली जो कविता है वो 1916 गिरजे का घंटा है। पंत की सर्वप्रथम छायावादी जो रचना है वो मानी जाती है उच्छ्वास। कौन सी मानी जाती है? उच्छ्वास। और प्रथम प्रयोगवादी रचना, प्रगतिवादी रचना कौन सी मानी जाती है? युगांत। कौन सी मानी जाती है? युगांत मानी जाती है। अब क्या नव मानवतावादी काव्य जो हैं वो इतने ही हैं क्या? तो इतने ही नहीं है। जैसे इनकी एक रचना और भी है पुरुषोत्तम, पुरुषोत्तम राम, इसके अलावा सौ वर्ण, ठीक है, एक है, एक है वाणी, पुरुषोत्तम राम, सौ वर्ण, वाणी, ठीक है, और एक सत्यकाम नाम से और रचना इनकी, सत्यकाम, ठीक है, एक है शिल्पी, शिल्पी, ठीक है, और अतिमा, क्या है? अतिमा। ये इतने और इनके नवमानवतावादी काव्य माने जाते हैं। लोकायतन, चिदम्बरा, पतझर, रजत शिखर, समाधिता, कला और बूढ़ा चांद, अतिमा, वापी और लोकायतम इनकी अंतिम रचना है, चौसठ में है। ये दो खंडों में है, ये दो खंडों में है। गांधी के जीवन से संबंधित है, गांधी के जीवन से संबंधित है, गांधी के जीवन से संबंधित रचना मानी जाती है, गांधी के जीवन से संबंधित रचना मानी जाती है। पंत जी की सर्वप्रथम कविता कौन सी है? गिरजे का घंटा, है ना। अब अभी तक तो आपको और भी बहुत कुछ बताना है। देखिए अभी तक आपको क्या बताना है यहां बताऊंगा मैं, मिटा देता हूं थोड़ा सा, ये तो आपको बता ही दिया मैंने। हम्म, यहां पर आपको कुछ जानना जरूरी है क्योंकि आपको इनका रचनाओं का क्रम तो याद रखोगे, लेकिन कुछ चीजें देखो, और मिटा देता हूं इसको। हाँ, जानना क्या जरूरी है वो बताता हूं आपको। सबसे पहले बात करते हैं वीणा की। किसकी बात करते हैं? वीणा पर। वीणा पर अब मान लो पूछ लिया सुमित्रा नंदन पंत की किस रचना पर गीतांजलि का प्रभाव दिखाई दिया देता है? गीतांजलि, गीतांजलि का प्रभाव तो वो इसी रचना पर दिखाई देता है। किस रचना पर दिखाई देता है? गीतांजलि पर। गीतांजलि का प्रभाव इस रचना पर दिखाई देता है। एक बात ध्यान रखना। ग्रंथि क्या है? तो ग्रंथि में इनके असफल प्रेम की अभिव्यक्ति हुई है। प्रेम हमेशा असफल होता है, वही सफल माना जाता है। तो प्रेम वही है जो असफल हुआ, जो सच हो गया वो कहीं का प्रेम। तो ग्रंथि क्या है? असफल प्रेम की, ग्रंथि में असफल प्रेम की अभिव्यक्ति की, व्यक्ति हुई है। तो पल्लव क्या है? पल्लव इनकी प्रथम प्रौढ़ रचना मानी जाती है। देखो लैंग्वेज का विशेष खेल है और मैं आपको हर चीज के बारे में बता रहा हूं। कल को आपको पूछ लिया कि निम्न में से किस रचना में पंत की असफल प्रेम की अभिव्यक्ति हुई है, या गीतांजलि का प्रभाव किस रचना पर माना जाता है, या इनकी प्रथम प्रौढ़ रचना कौन सी मानी जाती है, तब आपको ये चीजें मैं बता रहा हूं ताकि आपको ध्यान में रहे, है ना। हाँ, अब गुंजन क्या है? गुंजन में आप यूं याद रख सकते हो, इसकी काव्य शैली जो है, जो इसकी काव्य शैली है वो व्यवस्थित है। क्या है? व्यवस्थित है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, इसमें ये अपने जीवन क्षेत्र में प्रवेश करते हुए दिखाई देते हैं। जीवन क्षेत्र में प्रवेश, यानी अपने जीवन क्षेत्र के बारे में भी कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत इसके बारे में पता लगता है, है ना। और पंत जो थे वो समाजवाद, है ना, और व्यक्तिवाद दोनों से प्रभावित माने जाते हैं। समाजवाद से भी प्रभावित माने जाते हैं और व्यक्तिवाद, व्यक्ति नहीं, सॉरी, व्यक्तिवाद क्या, समाजवाद से प्रभावित माने जाते हैं और गांधीवाद से, गांधीवाद से प्रभावित माने जाते हैं। अब जब बात लोक रक्षा की आती है या लोक सेवा की आती है तब तो ये समाजवाद से प्रभावित हैं। जब ये व्यक्तिगत रूप से पूछते हैं कि भाई व्यक्तिगत रूप से किससे प्रभावित हैं, तो ये गांधीवाद से प्रभावित हैं। ये तो सिर्फ आपको जनरल नॉलेज के लिए बता रहा हूं। ये इन चारों रचनाओं के बारे में जो मैंने आपको बताया है, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज मैंने आपको बताई है और आपको ये याद भी रहनी चाहिए, ठीक है। इसके अलावा मैं आपको एक चीज और बताता हूं, आगे चलते हैं। कला और बूढ़ा चांद। कला और बूढ़ा चांद को सुमित्रा नंदन पंत ने स्वयं ने रश्मिपदी कहकर पुकारा है। ये अब ये जो है ना रश्मिपदी, अब मैं ये पीपीटी जो टेलीग्राम पर अगर मैं अपलोड भी कर देता हूं ना, तो भी इससे क्या है कि ये चीजें हर किसी को समझ नहीं आएगी। और आप जब ये पीपीटी दोबारा देखोगे ना, आजकल मैंने पीपीटी डालनी स्टार्ट कर दी है, आप जब इस पीपीटी को दोबारा देखोगे तो आपको ये पता रहेगा मैंने यहां पर रश्मिपदी क्यों कहा है, मैंने यहां पर रश्मिपदी क्यों कहा है, किसे कहा है। तो कला और बूढ़ा चांद को ही सुमित्रा नंदन पंत ने स्वयं ने रश्मिपदी कहकर पुकारा है। तो ये चीजें एक्स्ट्रा है। अब आप बोलो सर ये नोट्स में अगर आप ऐड कर देते तो हमें सर इतनी झंझट नहीं होती। आप जानते हैं कि कहीं ना कहीं मैं ये अच्छी तरह से जानता हूं और इतना अनुभव है, तेरह साल हो गए मुझे पढ़ाते हुए, है ना। आप सोचोगे कि सर तेरह साल, वास्तव में बता रहा हूं, आपको लगेगा कि आ, सर आप तेरह साल से पढ़ा रहे हो, लग तो नहीं रहा। मैंने, आप देखो बीएड करने के बाद कंपटीशन की ओर झुकते हैं, और मैं रियल बताऊं, मैंने भी बीएड करने के बाद में दो हज़ार दस की बात बता रहा हूं, दो हज़ार दस में बीएड है मेरी, दो हज़ार दस में बीएड करने के बाद में सिर्फ एक साल किताबों के साथ जो है वो थोड़ी सी माथाफोड़ी की, और उसके बाद मैंने सबसे पहले पढ़ाना ही स्टार्ट किया था। पहले स्कूल्स में पढ़ाया दसवीं तक, बार एक साल दसवीं, दो साल बारहवीं, फिर कॉलेज, और कॉलेज के बाद में सीधा जो है वो कंपटीशन लाइन। तो यानी दो हज़ार बारह तेरह से पढ़ाते हुए हो गए, वैसे देखा जाए कंपटीशन लाइन में दो हज़ार बारह से, और तेईस चल रहा है, ग्यारह साल का सफ़र जो है। तो आपको बता रहा हूं कि ये जो पीपीटी में पूरी चीजें नहीं ऐड करने के पीछे उद्देश्य ये है कि आपके हाथों से कुछ लिखवाना है मुझे, इसीलिए मैं आपको नोट्स प्रिंट आउट के लिए जो है बोलता हूं। और मैंने कल ये बोला था क्लास में, किसी को प्रिंट आउट नोट्स अगर में दिक्कत आ रही है सर आपकी पीडीएफ नहीं निकल रही वगैरह, तो आप व्हाट्सअप नंबर मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं और मैं दे देता हूं, उस पर आप व्हाट्सअप करें और रिसिप्ट भेज दें कि सर हमने टेस्ट सीरीज ली है हिंदी पॉइंट एप्लीकेशन से, नोट्स प्रिंट आउट नहीं हो रहे हैं, मैं आपको नोट्स अवेलेबल करवाऊंगा, आप निश्चिंत रहो। तो आप ऐसा जरूर करें, ताकि उससे क्या है कि अब हाथ से, अब आपके दिमाग में एक एक रचना चलेगी कि भाई गांधी का प्रभाव युगवाणी पे है, जबकि गांधी के जीवन से संबंधित लोकायतन है, इनकी अंतिम रचना मानी जाती है, श्रेष्ठ रचनाओं में से एक रचना मानी जाती है। कौन सी? लोकायतन रचना जो है दो खंडों में और सात अध्यायों में है। दो खंड के पहले का नाम है बाह्य परिवेश और दूसरे का नाम है अंतश्चैत्य। अब ये भी मैंने आपको एक्स्ट्रा चीज बता दी। आपको जितनी बार अगर मैं पंत के बारे में कल फिर से क्लास दूं ना, तो मैं आपको पांच बातें और नहीं बता सकता हूं। तो सर आप एक साथ बता दो।
लेकिन उसके लिए पढ़ना, मतलब मैं कह रहा हूं जितना गहराई में जाएंगे उतना पढ़ते रहेंगे, लेकिन हमें उतना ही पढ़ना है जितना एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट हो, ठीक है। मैं जहां तक समझता हूं एग्जाम में कुछ बाहर नहीं जाए, मैं इतना बता दूंगा। और अभी तक तो मैंने कहा ना आधुनिक काल कंप्लीट होने के साथ आपकी, आपका फर्स्ट टेस्ट हो जाएगा, प्लस टेस्ट सीरीज का शेड्यूल इसी वीक में आखातीज के जस्ट अगले दिन या आ, मतलब मंडे से पहले पहले मैं शेड्यूल आपको बता दूंगा कि टेस्ट आपके किस प्रकार होंगे। और काव्य शास्त्र भी बहुत जल्द स्टार्ट करवा, साहित्य के बाद तुरंत काव्य शास्त्र है, ठीक है। निम्नलिखित पंक्तियों में कविता की विशेष विशेषता विचार का संप्रेक्षण पर बल दिया गया। तुम वहन कर सको तो जनमन में मेरो विचार, वाणी मेरी है, चाहिए तुम्हें क्या अलंकार, चाहिए तुम्हें क्या अलंकार, ठीक है। अब आप जैसे मान लो कई कई बच्चे बोलेंगे सर आपने ये नहीं बताया कि इनका जन्म जो है वो कौशाम्बी में हुआ था। कहाँ हुआ था इनका जन्म? कौशाम्बी में हुआ था। इनको गुसाई दत्त, इनका उपनाम क्या था, इनका जो नाम था गुसाई दत्त था। इनको प्रकृति का सुकुमार कवि कहते हैं, सुकुमार कवि कहते हैं, ठीक है। इसके अलावा इन्होंने महादेवी वर्मा को मरुस्थल की मंदाकिनी कहा है। इस प्रकार की चीज़ें आपने नहीं बताई, तो ये वो चीज़ें हैं, ठीक है, जो सबको बेसिक पता रहता है किताबों में। और मैं आपको बता दूं, मेरी बुक के बारे में जो पूछ रहे हैं कि सर आपकी बुक तैयार हो गई क्या, मैं आपको बता दूं बुक तैयार एकदम बढ़िया तैयार हो रही है, प्रूफ रीडिंग चल रही है। बुक विज्ञप्ति के साथ निकालने की इच्छा है और नेट के लिए बुक जो है UGC NET के लिए वो हम पहले नि, आ, निकाल देंगे, लगभग डेढ़ महीने नेट के एग्जाम से पहले पहले निकाल देंगे किताब अच्छी। और हमारी किताब शॉर्ट नोट्स होंगे, इससे तो बहुत ज़्यादा होंगे, लेकिन वो भी नोट्स पैटर्न नोट्स का रहेगा। पैटर्न क्या रहेगा नोट्स का, नेट के हिसाब से ना पैटर्न नोट्स का। और सेकंड ग्रेड फर्स्ट ग्रेड जब वैकेंसी आएगी तो उसके लिए हम बाकायदा गाइड पूरे सिलेबस को ध्यान में रखते हुए एक साथ गाइड निकालेंगे और व्यवस्थित बढ़िया गाइड निकालेंगे, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। हाँ, पल्लव को प्रकृति की चित्रशाला, देखो जो पल्लव की भूमिका है उसे तो क्या कहा जाता है, छायावाद का मैनिफेस्टो, लेकिन पूरी पल्लव रचना को प्रकृति की चित्रशाला कहा जाता है। इसको प्रौढ़ रचना मानते हैं, इसको पंत की प्रौढ़ रचना मानते हैं। कला और बूढ़ा चांद को इन्होंने रश्मिपदी कहा है और इसे इस काव्य ग्रंथ पर 1960 ईस्वी में इन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त हुआ, ये बात हमने पढ़ ली। पंत की काव्य कृति चिदम्बरा उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला। आप जानते हैं कि प्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार जो है वो चिदम्बरा पर उन्नीस सौ अड़सठ में पंत को ही मिला था। और प्रथम साहित्य अकादमी पुरस्कार किसे मिला था आपको याद होगा, माखनलाल चतुर्वेदी उन्नीस सौ पचपन, माखनलाल चतुर्वेदी को मिला था उन्नीस सौ पचपन में। किस पर, किस रचना पर मिल, मिला था, चलो बताओ देखेंगे, ये मैं नहीं बताऊंगा। हिम किरीटनी पे मिला था, हिम तिरंगणी पे, तरंगिणी पे मिला था, किस पे मिला था कमेंट करके बताओ। और सोवियत लैंड नेहरू पुरस्कार जो इनको है लोकायतन रचना पर मिला था, ठीक है। इन्हें छायावाद का विष्णु कहा जाता है। महेश जो है वो निराला है, ब्रह्मा जो हैं वो जयशंकर प्रसाद हैं।
युगांत, युगांत में छायावाद का अंत है और प्रगतिवाद का उदय मिलता है, ये बात मैंने आपको बता दी। अब आप में से कई सोच रहे होंगे सर, जैसे कल भी मैंने चर्चा की थी कि सर आपने वृहदत्रयी लघुत्रयी के बारे में नहीं बताया, उनका डिवाइडेशन किसने किया, तो ये कल की क्लास में जब महादेवी वर्मा वाली क्लास है उसमें बताएंगे। क्यों बताएंगे? क्योंकि जो लघुत्रयी है उसमें तीनों वर्मा हैं, कौन से हैं? रामकुमार वर्मा है क्या, भगवती चरण वर्मा है क्या, महादेवी वर्मा है क्या? कुछ लोग जो है भगवती चरण वर्मा की जगह किसकी जगह किसको मानते हैं, तो इसकी चर्चा कल करेंगे। लोकायतन एक महाकाव्य है जिस पर सोवियत लैंड नेहरू पुरस्कार मिला, ये बात दोबारा आ गई। युगवाणी जो रचना में हमने बात की थी उस पर गांधी जी और कार्ल मार्क्स का प्रभाव स्पष्ट दिखाई देता है। एक रचना और भी है जिसका नाम है खादी के फूल, इस पर पंथ तथा वचन, वचन नहीं है भाई ये हरिवंश राय बच्चन है, हरिवंश, हरिवंश राय, हरिवंश राय बच्चन, हरिवंश राय बच्चन द्वारा सहयोगी रचना मानी जाती है। और पंत ने रूपाब पत्रिका का संपादन किया था। कौन सी पत्रिका का संपादन किया था? रूपाब पत्रिका। जबकि वहां पर मतवाला मुख्य पत्रिका कौन सी थी? मतवाला पत्रिका जो है वो मुख्य रूप से थी। इसके अलावा मैं अभी तक कोई रुका थोड़ी हूं, अभी तक तो मैं आपको बता रहा हूं, क्या बता रहा हूं। देखिए इनकी कविता आपने सुनी होगी, मौन निमंत्रण। क्या रचना है? मौन निमंत्रण। ये इनकी एक रहस्यवादी कविता मानी जाती है। किस प्रकार की कविता मानी जाती है? ये इनकी मौन निमंत्रण रहस्यवादी कविता मानी जाती है। जबकि इनकी जो रचना अभी हम पढ़ के आए ग्राम्या, ग्राम्या का नाम ही क्या है? ग्राम्या तो ग्रामीण जीवन, जो ग्रामीण जीवन है उसका यथार्थ, उसका यथार्थ वर्णन है। क्या है? ग्रामीण जीवन का यथार्थ वर्णन है और मौन निमंत्रण की एक रहस्यवादी कविता मानी जाती है। अब ग्रंथि के बारे में मैंने आपको बता ही दिया पहले, ग्रंथि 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 ग्रंथि, हाँ असफल प्रेम है, और असफल प्रेम है तो इसका मतलब यह है क्या है? विरह काव्य। अब देखो जब कई बार थोड़ा आईक्यू और स्मार्ट स्टडी आपको करनी पड़ती है, इसीलिए मैं कहता हूं एकाग्र होकर देखें। मान लो मैंने तो यहां असफल प्रेम बता दिया, अब दिमाग में मेरे विरह काव्य आया नहीं, मैंने आपको बताया नहीं, पेपर में प्रश्न आ गया कि साहब जो है इनका विरह काव्य कौन सा है, अल्लो सा, सोच में पड़ गए सर ने भी कभी लिखाया नहीं, नोट्स में लिखाया नहीं। अब यार असफल प्रेम है, असफल जब प्रेम है, जब आपको व्हाट्सएप पे ब्लॉक कर दिया, कॉल पे ब्लॉक कर दिया, आप बात कर नहीं पा रहे हो, वह फोन कर नहीं पा रहे हो, तो और सामने वाला बात नहीं करना चाह रहा है, तो प्रेम आपका क्या हो गया? असफल हो गया। अब असफल हुआ तो क्या हुआ? संयोग हुआ, वियोग हुआ, विरह हुआ कि नहीं हुआ? तो अब विरह वाला आइडिया आपको खुद को ही लगाना पड़ेगा कि प्रेम असफल है, इसका मतलब विरह तो है ही है, है ना। तो कई बार थोड़ा सा विचार करें, एक एक रचना के बारे में जानकारी ध्यान रखें, वहां सोचा कि इसके बारे में क्या क्या, अच्छा आंसू पर सॉरी असफल प्रेम है तो विरह तो इसी में होगा। तो थोड़ा सा कई बार स्मार्ट स्टडी होती है, दिमाग की एक्सरसाइज भी जरूर करवाएं, है ना। डिग्रियों से कुछ नहीं होता, डिग्रियां आप चाहे कितनी ले लो। अब जैसे मैं आपको एक छोटा सा वाक्य और बता दूं, जब मैं 2013 की बात बता रहा हूँ, 13-14 की बात बता रहा हूँ, हाँ चौदह की बात है, चौदह की बात है, ठीक है। तो मुझे, मैंने एक बैच लगाया था एलडीसी का, ऑफलाइन बैच था तब, तो बैच लगाया। तो उस वक्त आपको पता है एलडीसी की तैयारी करने के लिए लड़के एकदम युवा लड़, जोश होता है, लड़के आते हैं ट्वेल्थ पास करके। तो एक लड़का मुझसे पूछता है कि पढ़ने आया, तो अब आज मेरी एज है उससे दस साल पहले, तो दस साल में छोटा ही था, बीएड करके आया ही था, तो उसे लगा कि जैसे ये तो बराबर बराबर का ही है। तो मुझे पूछा सर आपके ने क्या क्या कर रखा है? तो मैंने उसे पूछा, मैंने कहा तुझे कौन सी डिग्री चाहिए जिससे तू मुझसे पढ़ेगा? तो बोला फिर भी बताओ सही। तो मैं आ, मैंने कहा तू बता तो सही। बोला नहीं सर कुछ एम ए एम ए कर रखी है क्या? मैंने कहा अच्छा एम ए तक ही चाहिए तो। बोला हाँ। तो अब देखिए डिग्रियों से क्या होता है, मैंने मैंने उसे बताया, मैंने कहा मेरी एम ए हिंदी है, फर्स्ट रैंक है उसमें, ठीक है, एम ए इतिहास है, बीएड, नेट, सेट और पीएचडी में ऑल राजस्थान जो है प्री पीएचडी का एग्जाम में नब्बे पॉइंट सड़सठ ओबीसी फर्स्ट रैंक थी, और पीएचडी में एडमिशन जो है एमडीएसयू से हुआ था। फिर मैं जॉब की तैयारी गया, जॉब की तैयारी में थोड़ा सा उसे डिले कर दिया मैंने, तो वो चीज़ है। तो मैंने कहा पीएचडी तक तो मैं पहुंच चुका हूं, अब इसके अलावा कोई डिग्री बची है तो एम फिल एम फिल बची है तो बता दे, फिर तू मेरे से पढ़े। तो डिग्रियों से कोई पढ़ना नहीं होता, डिग्रियां जस्ट मतलब एक कागज का टुकड़ा है और कुछ नहीं है, टोकन है कि आप इस एग्जाम में बैठ सकते हो। आपका आईक्यू लेवल, आपका नॉलेज जो है वो बाद में पता चलेगा, बस ये याद रखें। और सच्चा ज्ञानी विद्वान और सच्चा नॉलेजेबल इंसान वही होता है जो अपने ज्ञान पर घमंड नहीं करे। आप चार किताबें पढ़कर अगर सामने वाले को तुच्छ समझने लगो और सामने वाले के साथ अगर आपने बात करने का सलीका नहीं सीखा तो आपका ज्ञान किसी चीज काम का नहीं है। मेरा ये मानना है, इसीलिए मैं कहता हूं कि झुकता वही है जिसमें जान है, अकड़ना मुर्दों की पहचान है। इसीलिए मैं कभी अकड़ता नहीं हूँ। सॉरी बहुत जल्दी बोलता हूँ, आप कहोगे सर सॉरी का, कायरता की निशानी होती है, बिल्कुल नहीं होती है। भगवान राम ने भी परशुराम जी से पहले सॉरी बोली थी, बोला हे महामुनि आप धैर्य धारण कीजिए, ये जो अपराध हुआ है वो आप ही का कोई दास होगा, मैं आपसे क्षमा चाहता हूँ। तो भगवान राम ने भी जो है सॉरी बोलती, झुकता वही है जिसमें जान है, अकड़ना मुर्दों की पहचान है। तो हम मुर्दे नहीं हैं, हम जान है, इसीलिए झुकते हैं, है ना। तो सीधे पेड़ होते हैं ना एकदम मकड़ा, उनको पहले काटा जाता है, टेढ़े मेढ़ों को नहीं काटा जाता है। तो धैर्य रखिए और डिग्रियों पे न जाएं, जो चीज़ें आपको बताई जा रही है उसको आत्मसात करें और बढ़िया तरीके से आनंद लेते हुए क्लास पढ़ें। मेरी हर क्लास में आनंद है, मैं ये जानता हूँ, हर क्लास में आनंद है। और दो तीन कमेंट आते हैं, वो एक मैं नाम भूल गया, पता नहीं नोटी है नाम से आईडी बना रखी है, तो बताएं सर आपकी क्लास जब तक नहीं आए तब तक नींद नहीं आती। एक एडिट हो गए हैं आपकी क्लास के अंदर, मारवाड़ी में नशेड़ी हो गया थारी क्लास सर। ये नशा नहीं है, ये एक बहुत अच्छी आदत अच्छी होती है, लत बुरी होती है। और आपको मेरी क्लास की आदत लगी है तो ये बहुत अच्छी बात है, ये आपका भविष्य का निर्माण करेगी, आपको लत नहीं है, ठीक है। तो आनंद लीजिए। और इसके अलावा अगर पंथ में आपसे कुछ पूछा जाए और, और तो कुछ मुझे नहीं लगता कि और कोई रचना बची होगी, ठीक है। आप इतना ध्यान रखें, इनको पद्म भूषण भी, ये पद्म भूषण से भी सम्मानित है। ऐसी छोटी छोटी कोई चीज़ें रह गई हो तो वो आगे आती रहेगी, है ना। और तो प्रकृति का सुकुमार कवि वगैरह ही हो गई, ठीक है। बस इसके अलावा और कुछ भी नहीं बचता, ठीक है। तो ये ऐप है अपना, एप्लीकेशन हिंदी पॉइंट नाम से है, और नोट्स आप प्रिंट आउट भी निकलवा सकते हो। तो आज की क्लास भी पंथ जो है, पंथ निराला जयशंकर प्रसाद बढ़िया तरीके से हो गए। कल महादेवी वर्मा, उदयशंकर भट्ट और श्याम नारायण पांडे की जो है एक बार वापस पढ़ेंगे। द्विवेदी युग में हमने पढ़ा ना, अब श्याम नारायण पांडे को एक बार वापस पढ़ेंगे। और उस वक्त मैं आपको हल्दी घाटी की कुछ पंक्तियां सुनाऊंगा, कितनी शानदार पंक्तियां हैं। तो कल जरूर आएं, रात साढ़े आठ नौ के बीच में अपनी क्लास आती है, साढ़े आठ से नौ के बीच में कभी भी आ सकती है, कई बार थोड़ी लेट हो जाती है, बाकी साढ़े आठ आठ पैंतीस मेरा टाइम रहता है, ठीक है। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और आज एक कमेंट देखा था यूवी शर्मा, ऐसा कुछ यूवी यूवी नाम से, कि सर आप लाइक का जरूर बोलें, हम लोग लाइक करना भूल जाते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आप लाइक और शेयर करना नहीं भूलेंगे, और आनंद रहे, आनंद से रहें, खुश रहें, जो भी होगा अच्छे के लिए हो। और मेहनत कर, अगर आप मेहनती हो ना, आपकी मेहनत बेकार नहीं जाएगी, मैं इतना जानता हूँ, ठीक है। बहुत बहुत धन्यवाद।